भी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि इस वीडियो को पूरा देख करके जाना। संचालनालय महिला बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश की तरफ से एक लेटर 26 जून को अभी परसों जारी किया गया है और ये लेटर मध्य प्रदेश के सभी जिलों के जो जिला कार्यक्रम अधिकारी हैं यानी डीपीओ हैं, उन सबको लेटर भेजा गया है और विषय में कहा गया है कि पोषण ट्रैकर में हितग्राहियों के मोबाइल नंबर का सत्यापन करने के संबंध में। अब आप सबको धीरे-धीरे याद आ गया होगा कि जो है इस काम को लेकर केंद्र सरकार से मैंने एक लेटर दिखाया था जिसमें सभी राज्यों में जो है आंगनबाड़ी बहनों बोला गया था कि जो भी लाभार्थी पोषण ट्रैकर पर हैं आपके, उन सबका मोबाइल नंबर का सत्यापन करना है। अगर आप कर चुके हैं तो अच्छी बात है, बहुत सी बहनों का सत्यापन नहीं हुआ और मैंने बताया था मात्र चौवन परसेंट ही मोबाइल नंबर के सत्यापन हुए, जबकि आधार कार्ड सत्तानवे और से जो है ज़्यादा ही अट्ठानवे लगभग जो है अट्ठानवे परसेंट तक सत्यापन हो चुके। तो कहीं ना कहीं यहां पर मोबाइल नंबर का सत्यापन करने के लिए बोला गया था। इसी क्रम में मध्य प्रदेश में भी निदेशालय से लेटर आ गया। आइए देखते हैं मध्य प्रदेश में आखिर आंकड़े क्या कहते हैं मोबाइल नंबर सत्यापन के मामले में। भारत सरकार के द्वारा संदर्भित पत्र के माध्यम से अवगत कराया गया है कि पोषण ट्रैकर में पंजीकृत हितग्राहियों को आंगनबाड़ी केंद्र से दी जा रही सेवाएं जैसे कि टेक होम राशन आदि से एसएमएस के माध्यम से अवगत कराया जा रहा है। पोषण ट्रैकर डैशबोर्ड के अनुसार प्रदेश में दर्ज जो हितग्राही हैं, जो कि यहाँ पर छिहत्तर लाख छियानवे हजार चार सौ बत्तीस, जिनमें से केवल बाईस लाख तिरसठ हजार छः सौ तिरपन यानी मात्र उनतीस दशमलव चार एक परसेंट हितग्राहियों का मोबाइल नंबर सत्यापन हुआ है। यानी ओवरऑल अगर आप देश में सभी आंकड़ों की बात करते हैं तो उससे भी गया गुजरा रिकॉर्ड मध्य प्रदेश राज्य का है। मध्य प्रदेश राज्य में लाभार्थियों के मोबाइल नंबर सत्यापन करने के मामले में जो है बहुत पीछे है। उनतीस दशमलव चार एक परसेंट ही केवल मध्य प्रदेश में मोबाइल नंबर के सत्यापन हैं, जबकि ओवरऑल तो इससे ज़्यादा का आंकड़ा है। तो कुछ स्टेट है जहां पर यह काम अच्छा हुआ और कहीं-कहीं पर खराब हुआ और उनकी खराब प्रगति की वजह से भी ओवरऑल जो <clears throat> केंद्र में जो आंकड़े दिए गए थे चौवन परसेंट के, उन पर भी असर पड़ता है। जबकि यहाँ पर जो बात करें अगर हम आधार वेरिफिकेशन की, तो वो यहाँ पर पचहत्तर लाख साठ हजार उन्नीस यानी अट्ठानवे दशमलव दो तीन परसेंट। वही बात अट्ठानवे परसेंट तक यहाँ पर जो, यहाँ भी जो है आधार वेरिफिकेशन है, लेकिन मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन नहीं किए गए। मोबाइल वेरिफिकेशन करने का सबसे बड़ा रीज़न एक ये भी है और ना होने का भी कि लाभार्थियों के मोबाइल पर मैसेज जाते हैं। अब मैसेज आते हैं तो लाभार्थी को पता चल जाता है कि उनको टीएचआर मिला कि नहीं मिला, लेकिन फीडिंग उनकी कर दी गई। अब फीडिंग ना करना वो कार्यकर्ता के लिए दिक्कत है। पोषाहार लेट हो जाए, ना आए तो कार्यकर्ता फीडिंग फिर भी उनको विभाग की तरफ से जबरन करवाई जाती है। इस केस में लाभार्थी को पता चल जाता तो लाभार्थी दिक्कत करता। इन्हीं सब कारणों से कहीं ना कहीं बचने के लिए कई जगह आंगनबाड़ी बहनें कई मामलों में आ, मोबाइल नंबर के सत्यापन भी शायद नहीं किए हों। एक कारण ये भी हो सकता है। दूसरा तो जो लाभार्थी हैं वो स्वयं ओटीपी नहीं देना चाहते, जिस वजह से वेरिफिकेशन नहीं हुए। लेकिन वो तो एक आप खुद से सोचो, अगर कोई ओटीपी नहीं दे रहा तो नाम हट जाएगा। नाम हटाओ या हटाओ ना हटाओ, उसके पहले सूचना आप अपने विभाग को, ग्राम प्रधान को, सभासद को अपना जरूर वहां पर दे दो, क्योंकि लिखित में सबूत आपके पास होना चाहिए कि आपने उनसे कहा, उन्होंने दिया नहीं। इस पर मैंने बहुत बातें कही हैं, वो आप सबकी भलाई के लिए कही हैं, ताकि आपका पक्ष मजबूत हो, कल को कोई आप पर कार्रवाई ना हो। अगर की जाए लाभार्थी की तरफ से अगर कोई झूठी शिकायतें की जाएं तो आप उसका जवाब दे पाओ लिखित तौर पर। तो इसलिए बचने के लिए मैंने उन चीज़ों को आपको पहले से बता रखा। यहाँ पर हितग्राहियों द्वारा आधार लिंक मोबाइल नंबर नहीं दिए जाने के कारण उन्हें आंगनबाड़ी केंद्र से दी जा रही सेवाओं के एसएमएस नहीं पहुंच रहे हैं। तो इसमें कई जगह तो गलतियां लाभार्थियों की ही हैं कि वो ओटीपी साझा नहीं कर रहे हैं। भारत सरकार के द्वारा <clears throat> 5 जुलाई, यानी समय ज़्यादा नहीं है, 5 जुलाई तक सभी हितग्राहियों के आधार लिंक मोबाइल नंबर पोषण ट्रैकर ऐप में अपडेट और सत्यापित करने की समय सीमा दी गई है। यदि हितग्राहियों का कोई पृथक मोबाइल नंबर नहीं है तो उनके अभिभावक का मोबाइल नंबर आधार से लिंक कराओ और प्रविष्टि उसमें की जाए। तो 5 जुलाई तक ये काम कर लो, सिर्फ मध्य प्रदेश की ही बहनों नहीं, सभी राज्यों की बहनों, क्योंकि केंद्र का लेटर हम पूर्व में ही चैनल पर दिखा चुके हैं और बता भी चुके हैं। यूपी में तो ऐसे जगह-जगह जिलों से भी मैसेज और लेटर निकल चुके हैं। राधा बहन मध्य प्रदेश से, जिन्होंने एमपी का ये लेटर भेजा था, और इनके अलावा नरेशा साकेत बहन हैं, मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले से आती हैं। आइए दिखाते हैं, सिंगरौली जिले में भी लेटर निकल गया। देखो एमपी में भी अलग-अलग जिलों में लेटर अलग-अलग भी अधिकारी जिले के जारी कर रहे हैं, क्योंकि मामला गंभीर है। पोषण ट्रैकर में हितग्राहियों का मोबाइल नंबर सत्यापन करने के बारे में ही है और सेम टू सेम वो बातें लिखी हैं जो मैंने अभी आपको पूरे मध्य प्रदेश के लिए मैंने जो लेटर दिखाया निदेशालय का, मध्य प्रदेश के निदेशालय से जो लेटर आया उस हिसाब से। इसमें देखो नीचे सब लिखा भी गया है, यहाँ पर ये सब अलग से अपना जो है अधिकारी लोग टिप्पणी भी उसमें कहीं ना कहीं लिखे हुए हैं स्वरूप। इसमें बातें भी लिख दी गई हैं कि इसको पाँच जुलाई तक कर लीजिए। सीमा देवी हैं आजमगढ़ से, आइए सुनते हैं इनका क्या कहना। इनका ये उत्तर प्रदेश से हैं, आजमगढ़ ज़िले से। इनका कहना है कि नहीं, मैं पोषण ट्रैकर पर मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन करना चाहती हूँ, पर मुझे अच्छा इनका तो हो गया, इनका तो पहले हम दिखा चुके थे। इनका कहने का तात्पर्य था कि जो इनको एरिया मुस्लिम मिला था जहाँ पर जो है जो है लोग लोग बाग जो है ओटीपी साझा नहीं कर रहे, ऐसी कुछ दिक्कतें थी, बाकी कोई हिंदू मुस्लिम जैसा आ, इनका वो औचित्य नहीं था। ये सब बातें उन्होंने बाद में लिखी थी। खैर वो कुछ भी हो, हमारा समझाना बहन आपको है <clears throat> और सभी बहनों को, जहां पर लाभार्थी आपको ओटीपी ना दें वहां पर आप जो है कोशिश करें कि अपना जो एप्लीकेशन है, अगर गांव से हो तो ग्राम प्रधान को दो, अगर शहर से हो तो सभासद को दो, और साथ ही अपने बाल विकास परियोजना कार्यालय में भी दो लिख करके कि फलाने लाभार्थी हैं, जो लाभार्थी ओटीपी ना साझा करे उसको उसका लिख करके दे दो कि ये फलाने नहीं दे रहे हैं, इस वजह से इनका सत्यापन नहीं हो रहा है, मैं पोषण ट्रैकर से इनका डेटा हटा रहा हूँ। इस तरह से चीज़ें हो जाएंगी। तब कल को अगर आपका वही लाभार्थी जिसने ओटीपी नहीं दी है शिकायत करेगा कि मुझे पोषाहार नहीं देती हैं, तो आप बता पाओगे, लिखित तौर पर सूचना दे पाओगे कि मैंने इनको बोला ये करने के लिए, इन्होंने नहीं किया, मैंने इसके बारे में सूचना भी प्रधान को उन सबको दे दी थी। ये सब चीज़ें आप साक्ष्य के साथ रख पाओगे, इसलिए मैं आपको ये सलाह दे रहा हूं, बाकी और कोई बात नहीं। बाकी जिसकी जो मर्जी है आप भाई अपने हिसाब से करो, हमारा फर्ज है कि आपको कोई दिक्कतें ना हो, आप कदम फूंक फूंक करके रखें, आप हर जगह पर साक्ष्य के साथ में चीज़ों को पेश कर पाएँ, इस वजह से। सा, साथ ही और आगे ले चलते हैं, कुछ बातों पर डिस्कस करते हैं। उमा बहन कानपुर देहात से हैं, देखो उनके वहां पर आज 28 जून है और आज स्कूल खुल गए हैं, तो आज बच्चों का स्वागत वहां पर किया गया है। तो ये वेलकम चिल्ड्रंस को लेकर के ये समर कैंप टाइप से बहनों ने वहां पर अपना मनाया है और ये बच्चे बच्चे आए हैं, स्कूल खुल गया, खुल तो खैर 24-25 में ही गए थे, केंद्रों की साफ सफाई तब से चल रही थी, लेकिन आज जो है यहाँ पर ये बच्चों को बुला करके स्वागत किया गया है। अब जो है बच्चे डेली वहां पर आएंगे। ममता जी अयोध्या से हैं, उन्होंने अपने वहां से बताया कि भैया जी कोटेदार के द्वारा आंगनबाड़ी को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। स्कूल में बच्चों का खाना बनने के लिए जो राशन आता है उसको कोटेदार देने के लिए तैयार नहीं होते। विभागीय अधिकारी, सुपरवाइजर, सीडीपीओ इनका कुछ ये कुछ कहना नहीं चाहते, इसके लिए केवल आंगनबाड़ी ही जिम्मेदार हैं। जिस तरह सुपरवाइजर दाल तेल दलिया बांटने के लिए अलर्ट मोड में रहते हैं, इस तरह राशन दिलवाने के लिए भी अलर्ट में क्यों नहीं होते? कोई कुछ बोलना नहीं चाहता। आंगनबाड़ी से कहा जाता है कि कोटेदार के यहाँ से राशन लेकर के आओ, जो कि कोटेदार राशन देने के लिए तैयार जो है नहीं होते। इस तरह से यहाँ पर इनका भी कहना है। तो कहीं ना कहीं हमारे ये विभागीय लोगों की जो है लापरवाहियाँ हैं, कमियाँ हैं कि वो इन मामलों में हस्तक्षेप नहीं करते, जिसकी वजह से कोटेदार लोग मनमानी करते हैं और जिसका खामियाजा बहनों को भुगतना पड़ता है। अगर बहनों आपके वहाँ अधिकारी कुछ नहीं सुन रहे हैं ऑफिस के, तो आप आ, मेरी तो सलाह यही है कि ज़िले के बड़े अधिकारी को इसकी सूचना ज़रूर दें।
और ये भी बताएं कि हमने ऑफिस में भी इन चीज़ों को कहा लेकिन वो लोग नज़रअंदाज कर रहे हैं चीज़ों को। तो आप बताएंगे तभी कुछ बदलेगा, डर डर के जिएंगे तो कुछ नहीं होगा सिवाय शोषण के। कुमुद लता जी हैं आजमगढ़ से, इन्होंने अपने वहाँ से कुछ लेटर भेजे हैं और ये मामला दरअसल बड़ा ही अच्छा है। मैं आपको बता दूं कि ये जो मामला है वो यहाँ पर बच्चों के लिए है और ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता जो है या दोनों में से या किस दोनों में से कोई एक जिसकी डेथ 1 मार्च 2020 के बाद हो गई है और बच्चों की उम्र 18 वर्ष से कम है, ऐसे परिवार के दो बच्चों को प्रत्येक को ढाई हज़ार रुपया प्रति माह मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना के अंतर्गत मिलेगा। तो ये जो प्रारूप आप देख रहे हैं ये मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना का है। ये फॉर्म भर कर के दिया जाता है और उसके बाद उन अनाथ बेसहारा बच्चों को जो है कहीं ना कहीं लाभ मिलता है उनके जीव जो है जीविका चलाने के लिए। अब इसमें देखिए लिखा क्या है वो ध्यान से सुनिएगा। आवेदक का नाम भरा जाता है, आवेदक का बच्चे के साथ क्या संबंध है, यानी जब माता पिता मान लो नहीं रहे तो जो भी अब उनकी परवरिश में जो बच्चा ये पल रहा है तो उन आवेदक करने वाले का नाम भरा जाता है, उन वो कौन है, माता है, पिता है, संरक्षक है या स्वयं बच्चा अपने आप है, ये चीज़ें। बच्चे का नाम फिर यहाँ भरा जाएगा, फिर बच्चे का नाम अंग्रेजी में भरा जाएगा, ऐसे करके सब चीज़ें हैं। जन्म तिथि वगैरह, बच्चे की माता का नाम और बच्चे की माता की स्थिति जीवित है कि जो है मृतक में है और उसका कारण क्या रहा मृतक होने का, तो यही सब बातें यानी लिखी हैं। वैसे भी मैं पहले इन चीज़ों को दिखा चुका हूँ, दोहरा इसलिए रहा हूँ क्योंकि इस मामले में अगर आपके क्षेत्र में कोई बच्चा हो वैसा तो उसको लाभ दिलाने का प्रयास करें। मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना। साथ ही गुड आफ्टरनून भैया जी, ज़्यादातर सभी लोग जो है दे देते हैं ओटीपी। आप लाभार्थी को फ़ोन लेकर के अपने पास उनके सामने ही भरो तब दिक्कत नहीं होगी, लेकिन बस एक परसेंट लोग ही होते हैं जो नहीं देते हैं, बाकी सब दे देते हैं। हमारे यहाँ सब लोग जो है देते हैं और हम सभी को उनके सामने ही करते हैं, पूरा काम हंड्रेड परसेंट जो है यहाँ पर है। तो यही तो मैं समझा रहा हूँ कि अगर आप करना चाहें तो सब हो जाएगा। भाई हमने स्वयं भरे हैं लाभार्थियों के, और भी लोगों ने भरे हैं, सबके हो चुके। अब इसमें दो तरह से चीज़ें हैं। यहाँ पर अगर लाभार्थी आप फ़ोन करके सोचो, घर बैठे बैठे आप उनको बता रहे हो कि फलाने फ़ोन कर दिया, भर रहे हैं, अपना बताओ। अब घर में उनके पढ़े लिखे नहीं है, जानते नहीं है, वो पता चला खेत चले गए, उनको कुछ पता ही नहीं मोबाइल में क्या है क्या नहीं है, तो तो दिक्कतें होंगी। फिर आप कह दो हमने किया था फ़ोन, फलाने मोबाइल खेत लेकर के चले गए, कैसे होता, हम गए थे मिले ही नहीं, वो फलाने घर वहाँ लेकर के। अरे भाई राशन वितरण आप करती हैं, गृह भ्रमण आप करती हैं, तमाम काम करती हैं आप, पीटीएम पेरेंट्स टीचर मीटिंग करती हैं, आप तरह तरह की तमाम अन्य गतिविधियाँ करती हैं, लाभार्थियों के साथ आना जाना आपका बीसों बार होता है और तरह तरह के सर्वे करती हैं, पल्स पोलियो अभियान में ड्यूटी आप करती हैं, आप करती क्या नहीं है, सब कुछ तो आप करती ही हैं, न जाने कितने सर्वे करती हैं, तो कोई एक बार तो सर्वे क्षेत्र में आपका जाना नहीं होता है। तो ऐसे में लाभार्थी के सामने ही आप चीज़ों को जब करो तो चीज़ें हो जाएंगी। राशन वितरण करो, मेरी सलाह है, तब चीज़ों को कर दो, आराम से लाभार्थी जो है चीज़ों को करवा लेता है। लेकिन वही चीज़ें हैं, अगर आप फ़ोन करके आप सोचो सब हो जाएगा घर बैठ करके तो दिक्कतें होंगी। अब डर उनको भी है कि ओटीपी फ़ोन फ़ोन आया बता दें, पता चला पैसे उड़ जाएं, नहीं पढ़े लिखे हैं, नहीं जानते उतना, तो कुछ तो सोचना पड़ेगा। तो इसीलिए मैंने कहा है कि या तो पढ़े लिखे लोगों को बीच में डालो, जागरूक लोगों को, उनको बीच में डाल करके आप काम करवाओ, या विभागीय लोगों को अपना भाई सूचना दो कि फलाने ऐसा काम जो है नहीं करवा रहे, ओटीपी नहीं साझा कर रहे या करवाना नहीं चाहते, तो उनको सूचना दे दोगी। ये आपके लिए अच्छा है, ये हमारे लिए, किसी और के लिए, वीडियो देखने वाले के लिए, किसी के लिए अच्छा नहीं। ये व्यक्तिगत रूप से बहनों आपका ही भला होगा, जो भी बहनें ये सोच रही हो, क्योंकि आप जब भी झूठी शिकायत लाभार्थी आपकी कर देगा, जब राशन उसको राशन नहीं मिलेगा क्योंकि फीड नहीं होगा तो राशन कम आएगा, यानी सत्यापित नहीं होगा तो राशन कम ही आएगा, उन उन लोगों का नहीं आएगा जिनका वेरिफिकेशन नहीं होगा। तो अब उसमें उस केस में होगा क्या, राशन उसको मिलेगा नहीं, शिकायत करेगा, फिर आप जवाब क्या दोगी? फिर लाभार्थी कहेगा नहीं इन्होंने हमसे मांगा ही नहीं, वो तो ये कहेगा अधिकारी के सामने, तब क्या आप कहोगी नहीं ओटीपी मांग रहे थे आप ये दे नहीं रहे थे, कुछ नहीं आपकी सुनी जाएगी, क्योंकि वो तो कोई साक्षी उस चीज़ का आपके पास नहीं होगा। इसीलिए तो मैं बार बार दोहराता रहता हूं कि आप लिखित में गांव से हो तो ग्राम प्रधान, शहरों से हो तो सभासद, इन लोगों को सूचना दो लिख करके कि फलाने लाभार्थी इनके सामने ये ये समस्याएं आ रही हैं, ये ये करने नहीं दे रहे हैं, तो उनको पता चल जाए, ताकि कल को भविष्य में आप जवाब में उन चीज़ों को पेश कर पाओ। ठीक है, तो ये आपकी भलाई के लिए है, समझना हो जिसको वो समझे भाई, इससे ज़्यादा मैं क्या समझाऊं। लिखा है भैया जी आ, आपने बिल्कुल सही जानकारी दी है। हम जो है यहाँ पर कुछ लिखा गया है कि दूर के लिए भैया जी वाकई में गलती तो बहुत थी वजन और हाइट में, लेकिन अब बिल्कुल सही जो है भर दिए हैं ट्रैकर पर। यानी पोषण ट्रैकर को लेकर बहन का कहना था आज कल का ही बस केवल समय था इसमें पोषण ट्रैकर पर जिसका लंबाई वजन भरना सही करना हो उस मामले में, क्योंकि अभी लंबाई ज़्यादा भर गई होगी अगर पहले तो वो कम हो जाएगी। इसके बाद ऑप्शन लॉक कर दिया जाएगा विभाग से, लेटर भी आया था। मुजफ्फरनगर में डीपीओ सर जी हमारा पीएलआई नहीं देते हैं, किसी को भी बहुत बार कहा है कि काम तो सारा कर लेते हैं पर पीएलआई नहीं बनाते हैं। 2019 से लागू है पर आज तक नहीं मिला। तो भाई इतनी बड़ी समस्या आपके सामने है, 2019 से आज तक इनको पीएलआई नहीं मिला, इनका कहना है। तो भाई आप क्या करें, आप साक्ष्य के साथ में अपना जो भी है वो लगाओ और एक एप्लीकेशन अपने जनपद में डीएम और सीडीओ इन दोनों लोगों को दीजिए कि फलानी दिक्कत है हमारे जनपद की, हमें पीएलआई नहीं मिल रहा जबकि हम काम करते हैं, और अपने काम के एवज में जो साक्ष्य आप दे पाओ विभाग को उन साक्ष्यों को भी लगाओ, क्योंकि बिना साक्ष्य के क्या चीज़ें होंगी। शर्तें लगी हैं पीएलआई में, अधिकारी तो कह देंगे कि इन्होंने काम ही नहीं किया, इनका काम हमेशा छूटा रहता है, मानक के साथ में रहता ही नहीं है, तो इनको पीएलआई इसीलिए इनका जनरेट नहीं हुआ, वो तो ये कहेंगे। तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सिद्ध करना पड़ेगा, साक्ष्य देने पड़ेंगे कि देखो मैंने ये सब काम किए हैं समय समय पर, उन उन सब चीज़ों के मामले में। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि चीज़ों को समय पर करते रहो। अब बताओ इतने साल हो गए हैं पीएलआई मामले में, इन्होंने अभी तक कोई एप्लीकेशन या कुछ वैसा बड़ा नहीं किया जिस मामले में इनका क्यों नहीं आ रहा, क्यों नहीं बना रहे हैं, कुछ इनको पता चल जाए। भैया जी हमारे यहाँ बीकापुर अयोध्या में मार्कशीट और आधार का जो है यहाँ पर आ, मिलान हो रहा है, जिसमें आधार में आ, नाम केश कुमारी यादव है जो कि मार्कशीट में यादव नहीं है। तो बोला जा रहा है कि आधार में यादव हटाओ, तो भैया जी यादव हटवा दिए तो और जगह जो लगा है एलआईसी या कहीं और वो दिक्कत नहीं होगी। तो देखो होगी, इसीलिए तो मैं हमेशा कहता हूं कि आप लोग भाई नाम अपना एक रखो, लेकिन मार्कशीट में अलग, ज्वाइनिंग लेटर में कई लोग लेकर घूम रहे हैं अलग, और मान लो इन दोनों में अगर सेम है तो फिर बात आ जाए आधार कार्ड की, उसमें कर दें या अलग, बताओ क्या जरूरत है भाई। जो आधार जो मार्कशीट में था, जो आपका ज्वाइनिंग लेटर में था, जो अभी तक चल रहा था, जो शैक्षणिक अभिलेखों में यानी है, अब आधार कार्ड में उससे विपरीत रखने की जरूरत ही क्या है भाई, ये खुद से सोचो जरा। तो क्यों आप उसमें गलत भर करके दिए हैं और उसको उसमें कुछ और भर लिया, एलआईसी खुलवा लिया, उसमें फिर उस हिसाब से करवा दिया। पचहत्तर जगह पचहत्तर अलग अलग आप नाम रखोगी तो दिक्कतें तो होंगी ही, ये मैं हमेशा से कहता चला आ रहा। तो आपको सुधरवाना तो पड़ेगा ही, वरना वेरिफिकेशन नहीं होगा विभाग वाले में। अब एलआईसी में आपने भरा था तो सोचना चाहिए था भाई, ये तो छोटी मोटी चीजें हैं भाई, बताओ ये नाम को लेकर के वो जमाना नहीं है कि कागजों पर सब होता है तो कागजों पर आज फलाने चढ़ गया कल को ढिमकाने चढ़ जाएगा, नहीं होगा। वेरिफिकेशन होते हैं ऑनलाइन, जो डेटा एक बार फीड है, जो नाम फीड है, जिस आधार नंबर के साथ नाम आप बदल दोगे तो नंबर तो सेम रहेगा, नंबर डाला जाएगा, जो अपडेट होकर के जो नया आपने संशोधन कराया नाम वो आपका वहां पर शो करेगा। अब इस मामले में कई लोगों को समझाओ तो कुछ समझ में नहीं आता। कुछ लोग ओटीपी देने से डरते हैं, सही है, पर आमने सामने मिलने से देते हैं। ये भी देखो यहाँ पर एक भाई बहन जो भी हो उन्होंने बात को लिखा, तो वही चीजें हैं, सामने फेस टू फेस आप आ, मोबाइल वेरिफिकेशन का काम करो, उसको करना पड़ेगा, नहीं करोगे तो भाई काम अधूरा पोषण ट्रैकर का एक तरह से माना जाएगा। मानदेय के रुकने के भी कार्रवाई विभाग सरकार कर सकती है इस मामले में, क्योंकि वो करवाना चाहेंगे तो दबाव तो डालेंगे। और दूसरी बात यहाँ पर कि अगर हो, होगा नहीं तो दिक्कतें हैं, तो आप लोग कर ही लो इससे बढ़िया। सुधांशु भैया जी मेरे में जो है मेरे में आ, मैं कुमारी प्रतिमा रानी बिहार के नरहट वगैरह ब्लॉक से, और ई के वाई सी करने के लिए आ, नहीं बोला गया परंतु हम कर लिए हैं, क्या कोई दिक्कत होगी? बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, बोला नहीं गया अगर आपके वहाँ भी बिहार में तो बोला जाएगा, परेशान ना हो। और ई के वाई सी करना कोई बुरी बात नहीं है, वो कराया जाएगा। और वो भारत सरकार से लेटर आया था तो वो सबको करना है। बस अब दिक्कत यह है कि तमाम जो स्टेट हैं वो समय समय पर लेटर जारी कर रहे हैं, तो उनके वहां से आपको सूचना जल्दी मिल रही है। कई जगह राज्य सरकारें अभी कुंडली मार करके कामों पर बैठी हुई हैं तो उनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, इस वजह से ज़्यादा अलग अलग राज्यों में अलग अलग समय पर आप एक ही तरह के कामों को देखते हैं। भैया जी मोबाइल नंबर वेरीफाई कैसे करें, वीडियो डाल करके बताएं। बताओ मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन करने का भी कोई वीडियो बनाना पड़ेगा। पोषण ट्रैकर पर जो आपके लाभार्थी हैं उनके थ्री डॉट होते हैं, उसके सामने लाभार्थी के नाम के, उसमें आप जो है चली जाएंगी और वहां पर जो है आप लोगों को थ्री डॉट में जाएंगी तो वहीं से आपको ऑप्शन मिल जाते हैं नीचे साइड में, या उस लाभार्थी पर टच करते हो तो ऑप्शन मिल जाते हैं, खुल आते हैं यानी कुल मिलाकर के। या वहां से छोड़ो, डैशबोर्ड पर खुद ही पोषण ट्रैकर के एक मॉड्यूल रहता है मोबाइल नंबर सत्यापित करने का, वहां पर खोल लो, उसमें नंबर पड़े हैं, उनको वेरीफाई कर लो। बताओ सब कुछ हो जाता है मोबाइल। अब इससे अंदाजा लगा लो कि कई बहनें हैं जिनको अभी ये नहीं पता है कि मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन जो है होते कैसे हैं। अब आप सोचो जब उनको ये नहीं पता तो उन्होंने किए कैसे होंगे, तो किए ही नहीं, इसीलिए आंकड़े इतने जो है ऊपर नीचे देखने को मिल रहे हैं। और कई बहनें ऐसी हैं जिनका हर एक लाभार्थी का जो है मोबाइल नंबर प्लस आधार सब वेरीफाई है। अब तो आधार अपने आप वेरीफाई हो जाते हैं, पहले वो भी करने पड़ते थे, आधार भी वेरीफाई करना पड़ता था लाभार्थी का, लेकिन अब तो फीड करो आधार पहले ही वेरीफाई हो जाएगा, केवल मोबाइल नंबर का ओटीपी लेकर के वेरीफाई करना होगा। मोबाइल सत्यापित इसलिए नहीं हो पाते हैं कि जब उनके घर जाने पर समय से फोन नहीं मिल पाते, चूंकि पुरुष फोन लेकर के चले जाते हैं। देखो बहन, ये तो बहाने हैं एक तरह से, अब हम कहें क्या, लोग कह दो हम कड़वा बोलते हैं तो कई लोगों को बुरा लग जाता, लगना नहीं चाहिए। अब लाभार्थी के घर वाले अगर बाहर चले भी जाते हैं तो क्या वो ओटीपी फिर बोल नहीं सकते, या राशन लेने कभी आते ही नहीं है आपके वहां, ये भी तो सोचो जरा। राशन आप वितरण करती तो होंगी ना, तो वहां लेने आते होंगे, तब आप उनसे ओटीपी मांग लो, उस दिन वेरीफाई कर दो। करना तो पड़ेगा। तो बहुत तरीके हैं का एक ही बार आप उनके वहां जाएंगी, जब जाएंगी तभी वो निकल जाएंगे, तो उनको फोन करके क्या आप कह नहीं सकती कि फलाने आप जो है ओटीपी बोल दो, ये काम करना है। तमाम जो है वो चीज़ें मिलती हैं। और फिर भी मैं कहता हूं अगर वो ना ही देना चाहे कोई लाभार्थी तो उसका एप्लीकेशन पूरा एक लिखो, अपने गांव के ग्राम प्रधान को सौंप दो और उनसे उस पर साइन मोहर करवा लो, अपने पास रख लो एक प्रूफ के तौर पर। कल को उस लाभार्थी का फिर नाम भी हटा दो, ठीक। अब उसके बाद में जब वो राशन के लिए अगर कभी झूठी शिकायत करे तो आप पुष्टि के तौर पर वहां पर यानी अपनी आख्या उसमें लगा पाए, रिपोर्ट लगा पाए, कारण बताओ, आप उसमें नोटिस में जवाब दे पाए उसी साक्ष्य के साथ में कि देखो ये फलाने वही हैं जो ओटीपी नहीं दे रहे थे, नंबर इनका मुझे मजबूरन हटाना पड़ा क्योंकि ये कराना नहीं चाहते और आज ये राशन मांग रहे हैं। तो अपनी तरफ से कोई गलतियां ना छोड़ो, मैं इसलिए कह रहा। बाकी देखो किसी को कोई बहाने बनाने हो या कुछ भी करना हो, मुझे उससे मतलब नहीं है, मैं साफ बोलता हूं, करना आपको है, काम आपका है, नौकरी आपकी है, मेहनत आप कर रही हैं तो सही डायरेक्शन में करें। ऐसा ना हो आप मेहनत भी करती हैं उसका फल भी आपको ना मिले, इस वजह से मानदेय रुके, पीएलआई रुके, किसी तरह की आप पर बार बार जो है विभाग वाले ग्रुप में डाल डाल करके आपको कहते रहे ये काम करो, ये छूटा है, वो छूटा है, मानसिक रूप से आप परेशानी तो होंगी ऐसे मामलों में। तो क्यों ना एक बार लाभार्थी का नंबर लेकर के आप उसको वेरीफाई कर दें, ये चीज़ें हैं। लेकिन भाई कई लोग तो, मैं फिर कह रहा हूं, कई लोग इस वजह से नहीं कर रहे हैं कि लाभार्थियों के मोबाइल पर मैसेज जाते हैं और मैसेज जाने से दिक्कतें पैदा होती हैं, ठीक, क्योंकि राशन कई जगह आता नहीं समय पर, वो यानी सप्लाई नहीं हो पाती है समय पर तो वो वितरण कहाँ से होगा, लेकिन फीडिंग समय पर जबरन कराई जाती है, ऐसे में दिक्कतें आती हैं। तो ये कहो तो समझ में आता, लेकिन फिर भी आप वेरीफाई करो, लाभार्थी को समझाओ कि भैया ये ऑनलाइन काम है, हमें टाइम पर फीड करना है, राशन जब जब आता जाएगा हम देते जाएंगे। चाहो तो आप हमारे परियोजना कार्यालय में पता कर लिया करो कि राशन आया कि नहीं आया, और इससे ज्यादा क्या करें। अपनी तरफ से जो कोई साफ सुथरा रहना चाहे तो हर केस में रह सकता है। इधर कुसुम लता जी जौनपुर नगर से आती हैं, इन्होंने अपने वहां से कुछ ये फोटो वगैरह भेजी थी। देखिए इनके वहां पर भी मुस्लिम आबादी है और सबके सब राशन लेने आते हैं, सब लाइन में खड़े हैं, सबकी फोटो भी है। इन्होंने कहा है कि सबूत देखिए, मुस्लिम जो है एरिया है तब भी मोबाइल वेरिफिकेशन हो गया है और 100% हो गया है, एक भी ऐसा नहीं है इनके वहां पर जिसने वेरिफिकेशन ना कराया हो। तो करने वाला हो, समझाने वाला हो सही तरीके से तो सब हो जाएगा, और जो दिक्कत कर रहा है उसके लिए भी चारा है। मैंने कहा कि उसका एप्लीकेशन जरूर दो, वो आपकी भलाई के लिए है, मैं अपने लिए नहीं कह रहा, वो आपकी भलाई के लिए कि आप कल को जवाब दे पाओ ऐसे लोगों को लिखित तौर पर, इसलिए मैं आपको कह रहा। वीडियो हर सप्ताह दें आंगनबाड़ी निर्माण की प्रगति। हरदोई जनपद का यह मामला है। ग्राम पंचायतों में एक सौ इक्यानवे आंगनबाड़ी केंद्रों का दरअसल निर्माण कराने की जिम्मेदारी को लेकर के हरदोई जनपद में अधिकारियों का पसीना छूट रहा है। अब क्षेत्र पंचायतों पर शिकंजा कसने के लिए बीडीओ को हिदायत दी गई है कि हर सप्ताह बीडीओ को प्रगति रिपोर्ट भेजने के भी निर्देश दिए गए हैं। नौनिहालों से जुड़ी इस योजना में देरी की वजह से स्थानीय जो जनप्रतिनिधि हैं उनकी भी बेरुखी भी मानी जा रही है। क्षेत्र पंचायतों को आंगनबाड़ी केंद्र भवन बनाने की जिम्मेदारी दी गई। वित्तीय वर्ष 2022-23 और 23-24 इसके आंगनबाड़ी केंद्र क्षेत्र पंचायत में जो है यहां पर बताया गया है भवन बनाने की जो योजना है वो स्वीकृत हुई थी और इस तरह अवधि में जो है कई महीने बाद भी काम अधूरा पड़ा हुआ है। तो आप समझ सकते हो कि किस तरीके से ठंडे बस्ते में चीजें पड़ी रहती हैं। जिले के जो बड़े मेन अधिकारी होते हैं उनकी ये उदासीनता रहती है कि वो काम के प्रति कितना सजग हैं और कितना गंभीरता के साथ में उन चीज़ों का निरीक्षण कर रहे हैं, उससे ये जो है कहीं ना कहीं डिपेंड चीज़ें कर रही हैं। तो ऐसे में ये लापरवाही का एक नतीजा है। अब तो पसीने छूटेंगे ही जब टाइम ज़्यादा ओवर होता जाएगा, महंगाई बढ़ेगी, पुरानी दर के हिसाब से पैसे पेमेंट होंगे, काम छूटा रहेगा, नुकसान भी होगा, ये सब चीज़ें तो होती ही रहेंगी और एक तरफ बनेगा दूसरी तरफ टूटेगा, यही सब सारी चीज़ें सरकारी कामों में होती रहती है। इसीलिए देश में जो है प्राइवेट वगैरह होना जरूरी है। चीज़ें प्राइवेट हो रही हैं वो बेहतर है। एक कंपनी को गई वो कम से कम उसका निर्माण जल्दी करते हैं, दूसरा वो साफ रखते हैं। सरकारी बिल्डिंगों में आप जाओ, दशा देखो वहाँ की क्या है, आप चले जाओ। मैं ज़्यादा क्या कहूँ, मैं गया था लाइसेंस बनाने डीएल, जन, जनपद अपने हरदोई की मैं बात कर रहा हूँ। देखा बाबूजी के जो है कमरे के बाहर थूक थूक करके खिड़की से पक पक किया उन्होंने, इतना जो मसाला बाहर जो है गिरा हुआ है, इतना गंदगी फैलाए, यानी ये हर जगह का मामला है, सरकारी दफ्तरों का ये हाल है। अब होंगे, देखो उंगलियां पांचों बराबर नहीं है, दफ्तर भी बराबर नहीं होंगे, ये भी हम मानते हैं, तो होंगे जो ठीक ठाक होंगे तीन पांच, लेकिन ज़्यादातर मेजॉरिटी यही कहती है और यही देखने को मिलता है सरकारी दफ्तरों में ना, ना साफ सफाई का ध्यान, ना अन्य चीज़ों का, और ना ही विभागीय जो, जो यानी लोग होते हैं अधिकारी कर्मचारी, उनकी कार्यशैली ठीक ठाक रहती है। आप, आप एसबीआई बैंक को देख लो, कैसे जो है किस तरीके से वो काम करते हैं, उनका लंच ही खत्म नहीं होता। तो ये सब चीज़ें। और वहीं प्राइवेट वाली बैंक आप चले जाओ, इंडियन जैसी बैंक में चले जाओ, हम अपने क्षेत्र की बताऊं आंखी देखी बातें, इंडियन से बेटर मुझे कोई यहाँ पर लगी ही नहीं रही। एसबीआई में जाओ तो काम ही नहीं हो पाते ढंग से। यही चीज़ें कि प्राइवेट वाला काम अच्छा कर रहा है क्योंकि उसको लेकर के वो उसके निर्देश और उसका जो एक तरह से ऊपर से सुपरविजन है वो बढ़िया हो रहा। सरकारी कामों में कुछ नहीं, बस आए हैं चले गए हैं बाबूजी, क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा, सब ऐसे ही चल रहा है। तो यही सब दिक्कतें हो रही हैं। वैसे आज के इस वीडियो को यहीं रखते हैं, काफ़ी लंबा वीडियो हो चुका। शाम के वीडियो में आप सबको हम पुनः।